हेलो फ्रेंड्स, लास्ट लेक्चर में हमने BillsOfExchange वाला टॉपिक स्टार्ट कर दिया था, जिसमें हमने BillsOfExchange और प्रॉमिसरी नोट्स के बारे में पढ़ लिया था, इनकी डेफिनेशन को हमने पढ़ा था। इनमें हमने जो मेन डिफरेंस है वो ये था कि जहाँ तक BillsOfExchange की बात है, ये एक बियरर इंस्ट्रूमेंट हो सकता है, मतलब इसमें ये लिखा जा सकता है कि किसी को भी दिया जाएगा पेमेंट, बट जहाँ पे प्रॉमिसरी नोट है वहाँ पे जो पेई होगा, जिसको पेमेंट मिलना है, वो सर्टन होता है। उसके बाद फिर हमने मेनली जो बिजनेस में वो BillsOfExchange की बात करते हैं हम, और फिर हमने देखा था कि जो बायर है वो BillsOfExchange को साइन करता है और जो सेलर होता है वो BillsOfExchange को ड्रॉ करता है, उसको ड्रॉअर बोलता है या मेकर बोलते हैं, वो उसको साइन कर, करवाता है बायर से और फिर बायर को पेमेंट करनी होती है। तो फिर हम देखते हैं कि सेलर की बुक्स में वो जो डेटर होता था वो डेटर खत्म होके उसकी जगह बिल्स रिसीवेबल आ जाता है, और जहाँ तक बायर की बात है उसकी बुक्स में क्रेडिटर खत्म होते हैं, वहाँ पे बिल्स पेएबल आता है। फिर हमने देखा कि ड्यू डेट पे क्या हो जाएगा, या तो वो पेमेंट करेगा बिल पेएबल की और मतलब जो वेंडर होगा उसको बिल रिसीवेबल के अगेंस्ट में पेमेंट मिलेगा तो वो cash account debit to B, B R करेगा। और हमने देखा था वेंडर के पास एक और ऑप्शन होता है कि वो चाहे तो इस बी आर को बैंक में डिस्काउंट करेगा तो थोड़ा सा मतलब कम पैसा मिलता है उसको, और ये एक चीज़ होता है कि बैंक अपना इंटरेस्ट उसमें कमाता है और बैंक ड्यू डेट पर फिर जाके बायर के पास जाता है। फिर हमने ये भी देखा कि अगर उस दिन जो ड्यू डेट होगी, बैंड जो बायर है वो पेमेंट नहीं करेगा बैंक को, तो बैंक जाके हमारा अकाउंट जो बैंक में होगा उसको डेबिट करेगा, मतलब बैंक हमसे लेगा और हम जाके बायर से ले लेंगे। एक और कंसेप्ट हमने देखा था कि ये हो सकता है कि वेंडर बैंक से डिस्काउंट ना करा के अपने किसी क्रेडिटर को बायर का बी आर जो मिला था वो दे दे उसको, जिसको हम एंडोर्समेंट ऑफ बी आर बोलते हैं। वहाँ पे भी दो चीज़ हो सकते हैं, क्रेडिटर को ड्यू डेट पे पेमेंट मिलेगा उसके बायर से, नहीं तो फिर क्या होगा, अगर वो डिसऑनर होगा तो क्रेडिटर मुझसे लेगा और मैं अपने बायर से चार्ज करूंगा। ये सारी चीज़ें हमने थ्योरेटिकली पढ़ ली थी। फिर जाके कुछ और चीज़ें बात आई थी मैच्योरिटी डेट की, ड्यू डेट की, तो आज हम थोड़ा उसको और कवर करेंगे और कुछ नोटिंग चार्जेस के बारे में बात आएगी, और फिर जाके हम लास्ट पार्ट ऑफ द जो लेक्चर रहेगा उसमें हम अकोमोडेशन बिल्स पर आ जाएंगे और बीच में हम कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी करेंगे, क्योंकि लास्ट लेक्चर में हमने कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चंस नहीं किए थे। आज हम उन प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे और उस तरीके से हम इस टॉपिक को कंप्लीट करने की कोशिश करते हैं। ठीक है दोस्तों, ये मैंने आपको डिफरेंस बोल दिया था ऑलरेडी। तो टर्म्स ऑफ जो BillsOfExchange है वो जानना बहुत ज़रूरत है। सबसे पहले जो होता है कि जो बिल्स होती है, ये एक्चुअली ऑलरेडी हमने डिस्कस कर दिया था उस दिन, मैं रिवाइज कर लेता हूँ। ये आफ्टर साइट होती है या आफ्टर डेट होता है। आफ्टर साइट का मतलब होता है जिस दिन, अगर आफ्टर साइट लिखा है तो मीन्स जिस दिन जो बायर होगा उसको एक्सेप्ट करेगा, उसको एक्सेप्ट करेगा, मतलब जिस दिन मैं बिल देखूंगा और एक्सेप्ट करूंगा उसके बाद बिल का जो ड्यू डेट होगा वो स्टार्ट हो जाएगा। और क्योंकि बिल में क्या रहता है ना, एक टाइम रहता है कि कितने टाइम पीरियड का बिल है, कितने टाइम पीरियड का आपको काइंड ऑफ क्रेडिट पीरियड मिलता है। और दूसरा रहता है बिल आफ्टर डेट, तो ड्रॉन आफ्टर डेट मतलब जिस दिन आपने बनाया उस दिन से दिन शुरुआत हो जाएंगे। वो पाँच दिन बाद देखे, छः दिन बाद देखे, पाँच दिन बाद या छः दिन बाद साइन करे, उससे मैटर नहीं करता है। आपने जिस दिन बनाया था, ये टर्म्स ऑलरेडी बायर और सेलर के बीच में डिसाइड होते हैं। उसके बाद होता है ग्रेस, डेज ऑफ ग्रेस। तो मैंने आपको बोला था जो ऑन डिमांड इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, जैसे चेक है, चेक इज ऑन डिमांड, आप बैंक पे जाओगे तो बैंक को उसी वक्त पेमेंट करना है, तो उसमें डेज ऑफ ग्रेस ऐड नहीं होते। मैं और चीज़ अभी इसमें दिखा दूंगा किस तरीके से हम बाइफर्केशन करते हैं कि ये ऑन डिमांड है कि नहीं है। इसके बाद हमने जो लेक्चर करना है दूसरी चीज़ एवरेज ड्यू डेट वाला जो दूसरा टॉपिक आएगा उसमें हमें यही चीज़ें और दोबारा से सीखनी है मेरे दोस्तों, ठीक है। तो इसमें अभी घबराना नहीं कि अगर आपको ये क्लियर नहीं हो रहा है, ये हमें आगे भी पढ़ना है, ठीक है। तो मैच्योरिटी, तो तीन चीज़ें मैंने उस दिन आपको बताई थी। एक होता है कि बिल का स्टार्ट डेट किस टाइम माना जाए, तो उसमें हम देखेंगे बिल आफ्टर साइट है कि आफ्टर डेट है। अगर आफ्टर साइट है तो जिस दिन बायर ने एक्सेप्ट कर दिया तब से ड्यू डेट स्टार्ट की जाएगी, और जितना भी लिखा होगा नंबर ऑफ डेज उसमें वो ऐड करेंगे तो हमारे पास ड्यू डेट आएगा, और उस ड्यू डेट को जो है हम डेज ऑफ ग्रेस ऐड करेंगे तीन दिन, तो वो हमारा मैच्योरिटी डेट आएगा, और मैच्योरिटी डेट को हमें पेमेंट करनी पड़ेगी, ठीक है। पर यहाँ पे जो आपको ख्याल रखना है वो ये चीज़ है कि जो ये मैच्योरिटी डेट है, जो ये मैच्योरिटी डेट है, इसमें ये जो ड्यू डेट से हमने ग्रेस डेज ऐड करने हैं, ये हमने तब करने हैं अगर payable otherwise than on demand, मतलब अगर demand on demand bill of, अ, ये एक्सचेंज है उसमें ग्रेस पीरियड ऐड नहीं किया जाता है। अब ये बात आएगी ये ऑन पेबल ऑन डिमांड का मतलब क्या होता है, उसको वो तीन चीज़ें होती है। अगर ऐसा लिखा होगा तो हमने उसमें डेज ऑफ ग्रेस ऐड नहीं करना होता है। पहली चीज़ होती है अगर लिखा होगा ऑन डिमांड या एट साइट और प्रेजेंट, मतलब आपको जब दे दिया, देखो यहां पे ये चीज बात दोस्तों मेरे याद रखो, आफ्टर साइट और आफ्टर डेट का दूसरा मतलब था ये था कि ड्यू डेट कब से काउंट हो जाएगा। ये टर्म ऑफ द बिल था, टर्म ऑफ द बिल था कि आफ्टर साइट है या आफ्टर डेट है, वो ये अलग टर्म है कि वहां से जीरो डेट से स्टार्ट करना है। फिर देखना है कि जो ये बिल है ये पेएबल एट साइट है, मतलब ये पेएबल एट डिमांड है या अदर देन दैट है, बिल एट साइट है या बिल आफ्टर डेट है, ठीक है। अगर बिल एट साइट है इट मींस ये ऑन डिमांड है, क्या है, ऑन डिमांड है। तो जिस दिन मैंने दे दिया उसको, जिस दिन मैंने उसको दे दिया, वो था after sight and after date, वो दो टर्म्स थी, वो अलग कंटेक्स्ट में था, after sight and after date. इस क्यों मैं ये क्यों बोल रहा हूं आपको, अभी जो नेक्स्ट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वहां पे ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, और इस टॉपिक के एमसीक्यू में भी ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आपको क्वेश्चन एग्जाम में एमसीक्यू आएगा तो आपको ये आइडेंटिफाई करना पड़ेगा ड्यू डेट क्या है। तो मैं अगेन रिपीट करता हूँ, एक होता है टर्म ऑफ द बिल, उसमें हम बोलते हैं कि ये आफ्टर साइट है कि आफ्टर डेट है, वो एक चीज़ है।
आफ्टर साइट का मतलब क्या होता है कि जिस दिन बायर एक्सेप्ट करेगा तब से ड्यू डेट स्टार्ट हो जाएगी। और आफ्टर डेट का मतलब क्या होता है, जिस दिन वो बिल बनाई गई है, बिल कौन बनाता है सर, ड्रॉअर बनाता है, सेलर बनाता है, तो वहाँ से स्टार्ट होगा। फिर देखना है बिल की ये जो पेमेंट टर्म्स है वो क्या है, एट साइट है कि आफ्टर डेट है। अगर एट साइट है it means this is payable on demand, this is payable on demand, तो इसमें डेज ग्रेस पीरियड, पीरियड के तीन दिन ऐड नहीं हो जाएँगे। अगर बिल एट साइट है मीन्स जो ही आपने फिर आपको प्रेजेंट की जाएगी पेमेंट के लिए आपको पे करना पड़ता है। जब हम लेटर ऑफ क्रेडिट की बात करते हैं कमर्शियल, वहां पे भी होता है यूजांस होता है या एट साइट आता है। एट साइट मतलब होता है जब आपको प्रेजेंट किया जाएगा ड्यू डेट पे आपको पेमेंट करना है। और अगर आफ्टर डेट वाली बात आ जाएगी तो आपको तीन दिन का ग्रेस पीरियड मिल जाएगा, तो वो जो ड्यू डेट आएगी प्लस तीन दिन आपको मिलेंगे। बट जो एट साइट की बात है तो मैच्योरिटी के वक्त जब आपको दिखाया जाएगा बिल पेमेंट करो तो you will have to पे, आपको तीस, तीन दिन का उधार टाइम नहीं मांगना है, ठीक है। वो है bill at sight means the instrument in which no time for payment is mentioned. A cheque is always payable on demand. A promissory note और bill of exchange is payable on demand. कब? When no time period is specified. या तो कोई टाइम स्पेसिफाइड नहीं है या when is expressed to be payable on demand और साइट। ये हमें आगे करना है मेरे दोस्तों। और आफ्टर डेट का मतलब क्या होता है, अगर बिल में ये लाइनें लिखी है कि it is payable after a specified period on a specific day after sight on the happening of an certain event, तो उसको बोलते हैं आफ्टर डेट। तो इन आफ्टर डेट पीरियड के हिसाब में क्या होता है, हमें क्या होता है, तीन, अ, तीन दिन का ग्रेस पीरियड मिलता है मेरे दोस्तों। इस पे हमें क्वेश्चंस अभी आ जाएंगे मेरे दोस्तों। अब हमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जानना है, ये हमें आगे वाले चैप्टर में करना है और यहाँ पे क्योंकि आ गया इसको हम यहाँ ही टैकल करते हैं, उसके बाद हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे तो और ग्रिप आएगी मेरे दोस्तों। तो अगर अभी आपको पूरा दिमाग में नहीं जा रहा, आप लेक्चर को पूरा देखो, क्योंकि हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे वहाँ पर ये चीज़ें अच्छे से आपको समझ आएगी। हम एग्जाम्पल्स देंगे डेज के हिसाब से तो समझ आएगा, ठीक है। अब ड्यू डेट अगर देखनी है हमें कि ड्यू डेट कब आ-, आएगी। अब अगर पहला केस है, अगर हमने बिल में लिखा है, अगर हमने बिल में लिखा है कि इस दिन को आपको पेमेंट करनी है, तो वो जो वो दिन बना, वो जो वो स्पेसिफिक डेट बना, वो बन गया will be the due date. अगर मैंने बिल बना दी और उसको बोला है कि you will pay me on thirtieth April, तो ड्यू डेट क्या बनेगी यहाँ पे, थर्टीएथ अप्रैल ड्यू डेट बनेगी, थर्टीएथ अप्रैल ड्यू डेट बनेगी। अब अगर लिखा है when the bill is made payable at a step stated numbers number of months after date, अगर आज के दिन के बाद हमने बोला कि तीन महीने बाद आपको पे करना है, सपोज आज, आज तारीख है ट्वेंटी फोर्थ फरवरी, अगर मैं बोल रहा हूँ ट्वेंटी फोर्थ फरवरी के तीन महीने बाद आपको पे करना है, तो क्या आएगा, ट्वेंटी फोर्थ फरवरी के बाद twenty fourth March, twenty fourth April, twenty fourth May, तो twenty fourth May will be the due date. फिर उसमें ग्रेस पीरियड ऐड करेंगे, बट अभी हम सिर्फ ड्यू डेट की बात कर रहे हैं मेरे दोस्तों। तो यहाँ पे ड्यू डेट आपका आएगा ट्वेंटी फोर्थ मई, और यहाँ पे अगर हमने 30 अप्रैल बोला तो 30 अप्रैल को पे करना पड़ेगा। अब बात है मेरे दोस्तों, what if हमने बोला कि उस पीरियड में, उस पीरियड में जो वो दिन आएगा वो माना जाएगा। तो आज अगर ट्वेंटी फोर्थ फरवरी है तो ट्वेंटी फोर्थ फरवरी को वो 3 महीने ऐड करेंगे तो वो बन जाएगा आपका ट्वेंटी फोर्थ मई। अब मुझे मेरे दोस्तों बताओ, what if, what if अगर आज last day of the month है या आज इस मंथ में वो ऐसा दिन है जो अगले पीरियड में नहीं है। सपोज आज थर्टी फर्स्ट मार्च है, थर्टी फर्स्ट मार्च है मेरे दोस्तों, और इस बिल का ड्यू डेट जो है वो एक महीना है। तो एक महीना आप थर्टी फर्स्ट मार्च को ऐड करोगे, आप बोलोगे sir thirty first April, but thirty first April की नाम की कोई चीज़ नहीं होता है। अगर बिल मंथ्स में है और वो कॉरस्पॉन्डिंग डेट नहीं है उस मंथ में, तो जो उस मंथ का लास्ट डे होता है वो माना जाता है ड्यू डेट, और उसको फिर हम ग्रेस पीरियड ऐड करेंगे। ये समझ आए बात? अगर मंथ्स में लिखा है और उस मंथ में वो दिन है ही नहीं, सपोज आज 29 जनवरी है और एक महीने का बिल है तो 29 फरवरी तो होगा नहीं, तो 29 फरवरी नहीं होगा तो उस मंथ का जो लास्ट डेट है वो माना जाएगा ड्यू डेट, और उसमें फिर ग्रेस पीरियड ऐड किया जाएगा। वही लिखता है यहाँ पे, the term shall expire on the date, on the day और the month which corresponds with the day on which the bill is dated. तो उस मंथ का जितने पीरियड वो ऐड करके जो उस दिन आएगा जिस दिन आज हमने बिल बना दिया वही कॉरस्पॉन्डिंग डे उस मंथ में आएगा, वो माना जाएगा। However, if the month in which the period of terminus has no corresponding day, the period shall be deemed to expire on the last day of such a month. For example, a bill signed on 31st March, 31st January, payable after 3 months will be due on 30th April. मुझे बता मेरे दोस्तों, when the bill is made payable at state, stated numbers of days after the date. अब मुझे बता दो, ऊपर तो मंथ था, अगर मंथ में बोला है कि 3 महीने बाद, तो जिस दिन ये बिल बनाई गई है, जिस दिन ये बिल बनाई गई है, तो फिर देखो ये आफ्टर साइट है या आफ्टर डेट। अगर आफ्टर साइट है तो एक्सेप्टेंस डेट से दोगे, और अगर आफ्टर डेट है तो आज के दिन से दोगे। प्लस करोगे, अगर स्पेसिफिक ड्यू डेट लिखी है तो ड्यू डेट को ड्यू डेट मानी जाएगी, और अगर लिखा है स्पेसिफिक मंथ्स तो ऐड करोगे मंथ्स। अगर आज 24 फरवरी है, 24 मार्च, 24 अप्रैल, वो हो जाएगा due date. But what if अगर हमने नंबर ऑफ डेज बोला है तो इसको नंबर ऑफ डेज ऐड करेंगे। अगर मैंने बोला है 24 फरवरी, तो अगर मैंने 24 फरवरी बोला है तो 24 में से अगर मैंने 30 दिन का बोला है कि 30 दिन के अंदर अंदर आपको पेमेंट करना है, तो अगर आप मुझे 30 दिन देखना है, 24 फरवरी को मुझे 30 दिन ऐड करने हैं, तो आपने क्या करना होता है मेरे दोस्तों, आज का दिन छोड़ना होता है, आज का दिन छोड़ना है, 24 का दिन छोड़ना है, 25 से गिनना है, 25, 26, 27, 28, 25, 26, 27, 28, तो इस मंथ के 4 दिन हो गए, बाकी बचे 26, तो 26 मार्च जो है वो इसका ड्यू डेट बनेगा। प्लस करोगे आप 3 दिन ग्रेस पीरियड के, तो ट्वेंटी नाइन्थ मार्च जो है वो मैच्योरिटी डेट आ गया। बट ड्यू डेट क्या होता है, जो number of days exactly add करके आएगा। तो डेज जब ऐड करेंगे, अगर डेज में लिखा होगा तो जिस दिन का आप वो करते हो, ड्रॉ करते हो, उस दिन को छोड़ना है।
उस दिन को छोड़ना है क्योंकि कल से स्टार्ट करना है। तो 25, 26, 27, 28 इस मंथ के चार महीने और बाकी उस मंथ के 26 दिन, तो 26वें दिन बनेगा इसका ड्यू डेट। और what if the due date is the public holiday, suppose मेरा ड्यू डेट आया, मेरा ड्यू डेट आया मेरे दोस्तों छब्बीस फरवरी, मेरा ड्यू डेट आया 26 फरवरी और 26 मार्च सॉरी, और 26 मार्च जो है सपोज 26 मार्च जो है सपोज ये फ्राइडे जो है ये पब्लिक हॉलीडे है उस दिन, तो अगर पब्लिक हॉलीडे आ जाएगी ड्यू डेट पे तो उस दिन से पहले जो डेट होगा वो माना जाएगा, वो माना जाएगा ड्यू डेट। अगर ड्यू डेट जो है वो पब्लिक हॉलीडे है तो वो माना जाएगा ड्यू डेट। बट अगर ड्यू डेट में पब्लिक हॉलीडे नहीं थी तो you are expecting to make the payment on the due date, but unfortunately उस दिन क्या हुआ मेरे दोस्तों, उस दिन क्या हुआ, इमरजेंसी होगी, कंट्री में इमरजेंसी होगी या अनफोर्सिन हॉलीडे हो गई, तो जो नेक्स्ट फॉलोइंग डेट आएगा, सपोज उस दिन इमरजेंसी आ गई, न पब्लिक हॉलीडे नहीं है, पब्लिक हॉलीडे क्या होता है जो सेंट्रल गवर्नमेंट के कैलेंडर्स में होती है छुट्टी मेंशन वो, या जो संडे होती है, उसके बगैर अगर कोई इमरजेंसी आ गई कंट्री में या अनफोर्सिन हॉलीडे अनाउंस हो गई तो उस दिन के बाद जो होगा, क्योंकि वो आपके कंट्रोल में नहीं होता है, तो उस दिन के बाद आपको पेमेंट करनी पड़ेगी, वो माना जाएगा ड्यू डेट। अब बोलते हैं the terms of a bill after sight commence after the date of acceptance of the bill, where is the term of the bill after date commence from the drawing of the bill. ये मैंने आपको ऑलरेडी बोला। अब एक छोटा सा और कंसेप्ट है दोस्तों जिसका नाम है नोटिंग चार्जेस। क्या नाम है? Noting charges. मैंने आपको बोला कि BillsOfExchange जो है ये नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स है, लॉ ऑफ the land इनको मान लेता है, आप इसको ट्रांसफर एंडोज भी कर सकते हो एक दूसरे से। बट कभी-कभी क्या होता है कि आपने उसको बिल दे दिया और उसने मना कर दिया पेमेंट से, तो आपको कल उसको प्रोटेस्ट करोगे कोर्ट में कि इसने पेमेंट नहीं कर दी, क्योंकि this is an unsecured debt, this is an unsecured debt, ठीक है ना। बिल ऑफ, बिल ऑफ जो ये होता है, BillsOfExchange होता है, ये सिक्योर्ड डेट नहीं होता है, ये अनसिक्योर्ड डेट होता है। आपने उसको उधार में माल बेचा और आपने उसे लिख के ले लिया, बट ये कोई सिक्योर्ड डेट नहीं है, कोई हाइपोथिकेशन नहीं किया है, तो कल को अगर वो पेमेंट नहीं देगा और अगर वो इंसॉल्वेंट हो गया तो आपको नहीं मिल सकता कुछ। तो क्योंकि अगर जो उसकी प्रॉपर्टी है उससे सिर्फ पहले सिक्योर डेट्स को मिलेगा। तो आपके पास एक ऑप्शन होता है, एक रेमेडी होता है लॉ में। आप क्या करते हो, आप उसको नोटरी के थ्रू भेजते हो डिमांड करने। जो नोटरी होता है ना, आपने सुना है कि एफिडेविट को नोटराइज करना होता है, तो नोटरीज को, नोटरी जो होते हैं, ऑफिशियल्स होते हैं, नोटरी पब्लिक जिन्हें बोलते हैं, तो ये लॉ जो लॉ ऑफ the land होता है वो इनको मतलब वो राइट देता है कि आप जिन डॉक्यूमेंट पे साइन करोगे हम बोलेंगे वो लीगली वेटेड है, वो लीगली वेटेड है, वो लीगली साइंड है, वो उसमें कोई फेकनेस नहीं है, वो ट्रू, ट्रू कॉपीज है। तभी हम बोलते हैं ना रेंट डीड को नोटराइज करना या एफिडेविट को नोटराइज करना, मतलब वो इन the वो विटनेसेस रहते हैं और उनने अगर कर दिया तो माना जाता है वो जेन्युइन ट्रांजैक्शन हो गई है। तो इसी तरीके से जब हमें BillsOfExchange में गए, हम उसने पेमेंट नहीं दी तो हम नॉर्मली खुद नहीं जाते हैं, अगर हमें लगता है कि डाउटफुल है तो हम नोटरी को भेजते हैं। नोटरी उसको बोलता है, डिमांड करता है पेमेंट दे दे। अगर वो पेमेंट देता है गुड, उठा के मुझे दे देता है, सेलर को दे देता है, ड्रॉअर को दे देता है या पेई को दे देता है। और अगर वो नहीं देता है तो ये रीजंस नोट करते हैं, नोटरी रीजन नोट करता है, उसमें नोटरी वाला ठप्पा लगाता है। कल को फिर मैं प्रोटेस्ट करना चाहूँ, मैं कोर्ट में जाना चाहूँ, मैं जा सकता हूँ। अगर नोटरी पब्लिक इन्वॉल्व, इन्वॉल्व हो गया और डिसऑनर में नोटिंग चार्जेस लग गए तो वो भी मैं किससे रिकवर करूँगा सर? बिल्कुल बात वो भी हम बायर से रिकवर करेंगे। नोटरी मुझसे लेगा, मैं किससे लूँगा? बायर से लूँगा, और उसको बोलते हैं नोटिंग चार्जेस। ठीक है दोस्तों, हाँ सर। अब दो छोटे छोटे कंसेप्ट है, एक है रिन्यूअल ऑफ द बिल, दूसरा है रिटायरमेंट ऑफ द बिल। बहुत छोटे कंसेप्ट है और इसके बेस पे हमारे बहुत सारे क्वेश्चन हो जाएंगे। रिन्यूअल ऑफ द बिल का मतलब क्या है, जब ड्यू डेट आ गई पेमेंट की और जो बायर है, जो ड्रॉई है, and he is saying to the drawer of the bill, sorry I don't have money right now, I wish you can give me the extension for further 2 months और 3 मंथ्स, जब मैं इस हालत में हो जाऊंगा कि मैं आपको पेमेंट करूंगा। तो अगर ड्रॉअर उस वक्त मान लिया, अब ड्रॉअर के पास भी और कोई रेमेडी होती नहीं है, अगर ड्रॉअर उस वक्त मान लिया, अगर ड्रॉअर उस वक्त मान लिया तो उस केस में क्या होगा मेरे दोस्तों, वो उससे कुछ इंटरेस्ट लेगा, बोलेगा भाई यहाँ तक तो तेरा फ्री पीरियड था, बट आगे मैं तुझे फ्री में क्यों दे दूँ मेरे दोस्त, तो मैं तुझे इस पीरियड का इंटरेस्ट लूंगा। तो उसमें क्या होगा, जो पहली वाली बिल थी क्योंकि वो ड्यू डेट पे पे नहीं हो रही है उसको कैंसिल किया जाता है। मैं अभी क्वेश्चन में दिखा दूंगा आपको। तो अभी तक मेरे पास क्या थी, बिल रिसीवेबल मैंने किया था डेबिट और मैंने उस डेटर को वापस क्रेडिट किया था, बट आज वो डिसऑनर कर रहा है, वो नहीं दे रहा है, वो रिन्यूअल के लिए आ गए, तो मैं पुरानी बिल को कैंसिल करूंगा क्योंकि उसमें लिखा था I will pay you after 2 months या I will pay you on this date, वो टर्म्स तो खत्म हो गई। तो अब मैं नई पुरानी बिल को खत्म करूंगा, तो मैं एंट्री करूंगा debtor account debit to bills receivable और फिर उसको नई बिल दूंगा और नई बिल के साथ साथ मैं उसे अब डिपेंड करेगा कि मैं क्या करूंगा, या तो वो इंटरेस्ट जितना अब नया पीरियड रहेगा, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं मेरे दोस्तों, अगर मैंने उसको 2 मंथ का बिल दिया था पहले या 3 मंथ का बिल दे दिया था आज की डेट से 3 महीने तक, तो ये तो फ्री था। अब आज इसने नहीं दिया, बोल रहा मुझे 2 मंथ का और एक्सटेंशन दे दो, तो इन 2 मंथ्स के लिए मैं उसको इंटरेस्ट लूंगा जितना भी मैंने मेंशन कर दिया, सपोज 9% मैंने मेंशन कर दिया, तो इन 2 मंथ का मैंने इंटरेस्ट लूंगा। अब यहाँ पे बात आ गई, जब वो मेरे पास रिन्यूअल के लिए आएगा तो मैं जो ओल्ड, ओल्ड बी आर था उसको क्या करूंगा मेरे दोस्तों, ओल्ड बी आर को क्या करूंगा, कैंसिल करूंगा। अब न्यू बी आर तो इश्यू करूंगा, अब डिपेंड करेगा जो इंटरेस्ट है वो मैं इससे एडवांस में ले लूं, अगर मैंने इंटरेस्ट ले ली तो मैं cash account debit to interest करूंगा, और अगर मैंने नई बिल जो है थी ओल्ड अमाउंट प्लस इंटरेस्ट कर दिया, अगर मैंने वो old amount प्लस इंटरेस्ट कर दिया, तो उस केस में मैं दोस्तों क्या करूँगा, अगर मैंने वो ओल्ड अमाउंट जो है प्लस इंटरेस्ट कर दिया तो उस केस में मैं क्या करूँगा, जो आपका अमाउंट होगा प्लस ओल्ड अमाउंट प्लस जो इंटरेस्ट होगा उस रेट पे मैं उसको डेबिट करूँगा मेरे दोस्तों, ठीक है।